हाय एवरीबॉडी, आज पुनः B.E.P. QUIZ वर्ग नाइन से वीडियो नंबर चार लेकर पुनः हाजिर हैं। आज पहले से जो विद्यार्थी हैं, इसमें जो प्रतिभागी हैं वो तो हैं ही, लेकिन वर्ग दसम से कुछ छात्र हमारे छात्र हमारे पास हैं। आप हैं अभिषेक कुमार, आयुष कुमार, वर्ग दस से, इसलिए कि दसम वर्ग का भी बहुत जल्दी शुरुआत कर, कर रहे हैं। इस पर बातें करेंगे, तेजी से आ जाते हैं। आप सभी इन चेहरों को पहचान रहे हैं, जो भी प्रतिभागी हैं, नाम आएगा। तेजी से हम पहले राउंड में चले आते हैं। पहले राउंड की बातें आप लोगों को पता है, सभी को पुर्जा दिया जाता है और उसमें प्रश्न पूछा जाता है। आज प्रश्नों की संख्या संभवतः तीन है। प्रश्नों की संख्या तो बातें अधिक है, काम हमें करना है। तो पहले राउंड में प्रवेश कर जाते हैं, सभी के पास पुर्जा रहेगा और सवाल तीन होगा, लेकिन विषय से ही। तो वर्ग नवम जीव विज्ञान से पहला अध्याय, कोशिका जीवन की आधारभूत इकाई, यह लगातार चौथे वीडियो से बन रहा है। इसके पीछे कारण है कि किसी कोने को हम नहीं छोड़ेंगे और हर जगह से प्रश्नों को उठा के इन बच्चों के सामने रख देंगे ताकि दिक्कत ना हो। तो पहला राउंड तैयार है, चलिए पहला राउंड का पहला प्रश्न, कोशिकांग का दो उदाहरण लिखें या कोशिकांग का दो नाम लिखें। कोशिकांग का दो नाम, कोई दो नाम, कई हैं, कोई दो नाम अपने मर्जी से। हो गया, लिख लिए, आगे चले। हिज्जा लिखने में गलतियां होंगी, कोई दिक्कत नहीं, हमें केवल नाम उठाना है। शुरुआती दौर है, गलतियां होंगी, संभालना मेरा काम है, वो क्षम्य रहेगा। सबसे हार्ड बात हो रही है कि ऑप्शन हम नहीं दे रहे हैं अभी, ऑप्शन आएगा आगे। हो गया। दूसरा प्रश्न, प्रश्न संख्या दो, कोशिका कोशिका में ऊर्जा गृह किसे कहते हैं? कोशिका में ऊर्जा गृह पावर हाउस किसे कहते हैं? पावर हाउस हिंदी में ऊर्जा गृह किसे? बिल्कुल मुँह से कोई आवाज नहीं। आयुष और अभिषेक आप केवल देखेंगे, मॉनिटरिंग करना है। ओके, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है इसी पे से है, थोड़ा हार्ड है, चिंता नहीं करना है, प्रश्न का लेवल ऊपर नीचे जाता है। एटीपी एक शब्द इस्तेमाल हुआ है, एटीपी कोशिका की बात होती है तो एटीपी की बात होती है, उसका पूरा नाम लिख दें, बस केवल उसका पूरा नाम, हिंदी या अंग्रेजी जिसमें भी हो आप लिखें। एटीपी लेवल थोड़ा हाई है लेकिन नजर दौड़ा है, विषय वस्तु से है, उसी पेज से है। QUIZ में हम वक्त का पाबंद अभी नहीं किए हैं, वक्त दे रहे हैं, बच्चे को सिखा रहे हैं, तब दौड़ना सिखाएँगे, अभी तो टहला रहे हैं, उसके बाद दौड़ना सिखाएँगे। QUIZ का असली रूप वक्त है। एटीपी ऐसा शब्द है और अक्सर बच्चे इस शब्द को इग्नोर करके आगे बढ़ जाते हैं और ये परेशानी का सबब ना हो, इसलिए एटीपी से दो चार हो लें। उसका केवल पूरा नाम लिखना, full form of ATP. आगे चलें, ओके। तो ये मेरा पहला राउंड समाप्त हुआ। अब सबों पे नाम लिख चुके हैं, नाम लिख के इस पुर्जे को अभिषेक के पास दे दें, अभिषेक इसको लेके अपने पॉकेट में रख दें। पता है जब यह प्रश्नों प्रश्नावली समाप्त होती है तब इस पुर्जे को चेक करके नंबर जोड़ा जाता है।
तीन प्रश्न, दस दस नंबर, तीस क्वेश्चन। तीस नंबर का प्रश्न था। और एक चीज और जानकारी इसमें दे दें, पहले बताना था फिर भी बता दे रहे हैं। पहला क्वेश्चन में दो एग्जाम्पल पूछा गया था। अगर एक एग्जाम्पल सही हुआ तो पाँच नंबर और दोनों एग्जाम्पल सही हुआ तो दस नंबर। ओके, चलो अभिषेक, पुर्जा को देखना नहीं है, पुर्जा को अपने पॉकेट में रख लें। अब चला दूसरे दौर। दूसरे दौर फेस टू फेस सवाल किया जाएगा। हमारे पास आज चार प्रतिभागी हैं। आ, एक और भी आना था, नहीं पहुंच पाया है, कुछ समस्याएं हो जाती है। चलता रहेगा, कारवां चलता रहेगा। अभी टहला रहे हैं बच्चे को, टहलाना चलना चलना सिखा रहे हैं, उसके बाद दौड़ना सिखाएंगे। QUIZ का हकीकत क्या है, मकसद है टेंथ में अच्छे नंबर ऑब्जेक्टिव का जो है आराम से आ जाए। दूसरे दौर के लिए रेडी हैं? किधर से सवाल हम किधर से लें, ये आप लोग निर्णय करें या निर्णय हम कर लेंगे, लेकिन सवाल किधर से नहीं, आप दोनों के लिए कोई बड़ी बात नहीं है, सवाल इन दोनों के लिए बड़ी बात है, किधर से लिया जाए। गुफरान आपके तरफ से, या इसलिए पूछा जाता है कि मेरा जो क्रम सजा हुआ है सवालों का, तो उसी क्रम से शुरू करेंगे, तो निश्चित रूप पर मेरे पास जो सवाल है वह एक नंबर इनके पास जाएगा। चलें राउंड दो, सवाल नंबर एक गुफरान से। तीन तीन प्रश्न होंगे, लेकिन एक एक करके, फिर दो दो, फिर तीसरा तीसरा। सभी प्रश्नों का जवाब आएगा दस नंबर। उसके बाद आगे बातें होंगी। दूसरे राउंड का पहला प्रश्न गुफरान से, कोशिका द्रव्य को यांत्रिक सहायता कौन सी कोशिकांग देती है? मतलब कोशिका के अंदर यांत्रिक सहारा कौन देता है, उसका नाम बताएं, उस कोशिकांग का नाम बताएं। कोशिकांग अब आ, समझ जाते हैं कोशिकांग है क्या, तो उस कोशिकांग का नाम बताएं। उसका शॉर्ट नेम, फुल नेम जो बोल सकते हैं सभी चलेगा।
राइबोसोम।
सॉरी, करीब पहुँच गए थे, फिर भी चले, बोनस या प्रश्न में चला जाएगा। अगला सवाल शाहजहां के लिए। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कोशिका के अंदर कोशिकांग एक है। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम उनका हिंदी नाम क्या है? उसको हिंदी में क्या करेंगे उच्चारण? इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। उसी पेज में प्रश्न फिर से दोहरा लें। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का हिंदी नाम क्या है, या हिंदी में उसको क्या कहेंगे?
पास।
ओके, सवाल बादल से। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को ईआर भी बोलते हैं, तो सवाल बादल से है, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या ईआर कितने प्रकार के होते हैं? इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कितने प्रकार के होते हैं?
सर उसका नाम भी बोलिए।
नहीं, नाम नहीं।
दो प्रकार के।
थैंक यू. सवाल है चेतन से, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो प्रकार के होते हैं, उस दोनों में से एक होता है खुरदरा अंतः प्रद्रव्य जालिका, अंतः प्रद्रव्य जालिका यानी खुरदरा रफ, रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। पर ऐसा क्या चीज होता है जो वह रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहलाता है? क्या चीज उस पर उपस्थित होता है, उसका नाम बोले। दो प्रकार के होते हैं, एक स्मूथ और एक रफ। तो रफ क्यों कहलाता है, क्या उस पर है जो रफ कहला जाता है?
एक बार से बार क्वेश्चन।
रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो कहलाता है, उस पर ऐसा क्या चीज है जो खुरदरा, खुरदरा हिंदी में खुरदरा अंतःप्रद्रव्य जालिका यानी खुरदरा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, उस पर क्या चीज होता है जो खुरदरा होता है, क्या चीज अवस्थित होता है उस पर, उसका नाम बोलो। कोशिकांग ही होता है। कौन सा कोशिकांग है जिसके चलते खुरदरा होता है?
कोशिका झिल्ली।
सॉरी, दूसरा राउंड का पहला प्रश्न सबों से हो गया है। अब दूसरा प्रश्न, दूसरे राउंड का दूसरा प्रश्न एक एक करके पुनः हम ले लें। राइबोसोम, राइबोसोम का मुख्य कार्य क्या है? राइबोसोम का कार्य कोशिकांग है, राइबोसोम का मुख्य कार्य क्या है?
राइबोसोम का मुख्य कार्य यह प्रोटीन का संश्लेषण करता है।
थैंक यू. अगला सवाल शाहजहां से, गोल्जी काय या गोल्जी बॉडी को सर्वप्रथम किसने देखा? गोल्जी बॉडी या गोल्जी काय को सबसे पहले कौन देखे? साइंटिस्ट का नाम बताना है, पूरा नाम, थोड़ा भी नाम, जो भी है चलेगा। है ना सवाल जगह से?
Yes sir.
पूरा नाम, थोड़ा भी नाम चलेगा। सवालों में जवाब छुपा होता है।
कैरियोटिक गोल्जी।
थैंक यू बच्चों का जवाब आया गोल्जी। मुख्यतः बोला जाता है गोल्जी गोल्जी बोला जाता है। गोल्जी ही गोल्जी बॉडी को खोजा। उससे पहले चूँकि नाम देसी विदेशी होते हैं, थोड़ा भटक जाते हैं। और हम इस बात को रखे थे कि या तो पूरा नाम या थोड़ा भी नाम, हाफ़ पार्ट भी जो मुख्य पार्ट है गोल्जी, वो आ जाता था हम उसको तत्कालिक सही है। अभी क्विज का अभी दौड़ना है, स्थिति है, बाकी है। तो जवाब होना चाहिए कैमिलो गोल्जी, और ये कैरियो गोल्जी बोले, फिर भी इसको हम आ, सही मानते हैं, गोल्जी आया नाम, तो इनको नंबर दिया जाता है। अगला सवाल बादल से, गोल्जी का को या गोल्जी बॉडी को कैमिलो गोल्जी साहब देखे सबसे पहले, लेकिन आपसे सीधा सवाल है, कैमिलो गोल्जी साहब देखे कब?
अठारह सौ अंठावन।
जवाब आया लेकिन मिस कर गया जवाब इसका, चूंकि बोनस पॉइंट है, बोनस पॉइंट बनेगा, इसलिए इसको हम गोपनीय करके रखते हैं। आगे चलते हैं चेतन से। अगला सवाल चेतन से, आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं?
लाइसोसोम।
थैंक यू. तो ये राउंड दूसरे राउंड का दूसरा प्रश्न सबों से हो गया। अब दूसरे राउंड का अंतिम प्रश्न सबों से एक एक करके पुनः होगा। अब तक परिस्थिति थोड़ी ज़्यादा टफ चल रही है अब तक जो मार्क के हिसाब से। ऊर्जा का जो है पहले राउंड का जवाब वो लगता है आगे पीछे करेगा। इस राउंड में सभी एक दूसरे को <laughs> तगड़ा फाइटिंग दे रहे हैं। चलते हैं इस राउंड का तीसरा सवाल।
गुफरान से लाइसोसोम का एक कार्य बताएँ, उसका क्या कार्य है? लाइसोसोम आत्महत्या की थैली है, लेकिन उसका कार्य क्या है, उसका जवाब दें आप। लाइसोसोम का कार्य।
यह कोशिका की रक्षा करती है।
थोड़ा और इसको कोशिका की रक्षा करता है। और थोड़ा सा डिस्क्राइब करें, जरा सा, जरा सा। है? जवाब चूंकि आंसर के आसपास ही है और इसको हमको डिस्क्राइब करना पड़ेगा, क्योंकि सबसे पहले ये बता दें कि जवाब सही है, जवाब सही है। इसके पीछे हम थोड़ा सा ये लॉजिक देंगे, क्योंकि कार्य पूछे थे, यह सुरक्षा करता है, अगर कोई बाहरी प्रवेश कर जाता है तो उसे पचा देता है, अंदर कोई गड़बड़ी होता है तो उसे पचा देता है, यानी कोशिका के जीवन की यह सुरक्षा करता है। ठीक, तो जवाब सही है। Thank you. सवाल शाहजहां से, माइटोकॉन्ड्रिया का एक कार्य बोले, माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य। क्योंकि आंसर फिक्स नहीं कर रहे हैं तो हो सकता है कभी उसके करीब जाता है, कभी पूरा डिटेल बताता है या एग्जैक्ट पूछता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया का एक कार्य, क्या कार्य है?
पास।
ओके, सवाल बादल से, पादप में हरा रंग दिखाई देता है किसके उपस्थिति के कारण? उसका नाम बोले।
हरित लवक।
थैंक यू. तालियों में कटौती ना करें। अब सवाल है चेतन से, तीसरा, दूसरा राउंड का तीसरा प्रश्न का अंतिम प्रश्न है चेतन से, लवक जिसको अंग्रेजी में प्लास्टिड बोलते हैं, वो कितने प्रकार के होते हैं?
तीन प्रकार के।
थैंक यू. तो ये तीसरा राउंड मेरा हो गया और अब बारी है अभिषेक के पास कुछ पुर्जा है, प्रश्नावली हो गया। अब जब बच्चे अंक में बराबर होंगे तो उसको पुनः तब बोनस अंक, बोनस प्रश्न है रखा हुआ, तब उसका सहारा लेके हम क्रम सजाएँगे और अभिषेक से हम पुर्जा लेकर उसको हम देखेंगे। एक बात फिर से हम दोहरा दे रहे हैं, वो ये कि अभी तक हम नंबर या कितने मार्क्स कौन बच्चे क्या लाए इसको गोपनीय रख रहे हैं, क्योंकि बच्चे नवम से हैं, मानसिक पटल पे कुछ निगेटिव ना हो जाए इसकी सावधानी हम बरत रहे हैं। केवल क्रम सजा दे रहे हैं कि एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर कौन हुए। इस, इस, इसके कई कारण हैं, वो बताएँगे। नंबर का प्रेशर कहीं आ ना जाए, नंबर का कोई मतलब नहीं है। पिछला QUIZ, QUIZ नंबर तीन, अगस्त माह में जो भी QUIZ चल रहे हैं, अगस्त माह के अंतिम सप्ताह में, प्रथम सप्ताह, द्वितीय सप्ताह, तृतीय सप्ताह, इस क्रम से जो भी QUIZ हैं सबका मार्क्स जोड़ के पुनः तब क्रम करके सुपर फाइनल माना जाएगा और उसको तब आ, एक दो तीन विजेता घोषित किया जाएगा। लेकिन प्रत्येक सप्ताह में भी एक नंबर, दो नंबर कौन है, क्रम सजा दे रहे हैं। तो इसी गोपनीयता को बरकरार रख, रखते हुए ऊर्जा मेरे पास है पहले राउंड का, उसका मार्क्स हम देखते हैं, इसको सार्वजनिक नहीं कर रहे हैं, केवल हम नंबर इसका चढ़ा दे रहे हैं। तो तो पुर्जा जो पहले राउंड का था मेरे पास आ गया, जांच भी कर लिए और इसका नंबर भी समाहित कर दिए, लेकिन बोनस प्रश्नों की ज़रूरत हमें पड़ गई। अब बोनस प्रश्न निर्णय करेगा प्रथम, द्वितीय, तृतीय स्थान पे कौन रैंक, चतुर्थ, तीस, तीन तो चतुर्थ स्थान क्लियर हो गया है। प्रथम, द्वितीय, तृतीय का हमें आ, सजाने के लिए बोनस प्रश्न लिया जा रहा है। बोनस प्रश्न के लिए आप लोगों को पता है, सवाल पूछेंगे, सवाल पूछने के बाद तीस सेकंड हम देंगे, तीस सेकंड के बाद स्टार्ट बोलेंगे और जो पहले हाथ उठाएंगे उनका ही प्रश्न उनके पास जाएगा और उनसे जवाब लिया जाएगा और जवाब के बदले में पाँच नंबर मिलेगा। क्योंकि दस नंबर था वो बोनस बना, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट हो गया, दस नंबर आपके पास आएगा। तो गौर से सुनेंगे, माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य क्या है? तीस सेकेंड हम वादा किए हैं, वो हम निभाएंगे। यह प्रश्न था, पिछले से था, गलत जवाब आया था, बोनस क्वेश्चन बना देते हैं। अभी तक नियम के विरुद्ध है, फिर भी बच्चे को चलाने के लिए, क्विज में हिम्मत जुटाने के लिए ऐसा करते हैं। वक्त आएगा, हार्ड करेंगे। तो अब संभवतः वक्त आ गया है। प्रश्न आप लोग समझ चुके हैं, रेडी हैं? स्टार्ट। मान रहे हैं कि बादल के पास जवाब जाना चाहिए, ठीक, हाफ सेकंड का अंतर आ गया। चलें तो सवाल का सवाल चला गया बादल के पास, आप सोच के जवाब दें, स्थिर से, आपके पास वक्त है, जवाब दें।
कोशिका को ऊर्जा प्रदान करती है।
थैंक यू ऊर्जा का निर्माण करता है या प्रदान करता है, वह घर है, ऊर्जा गृह है, सवाल पहला पूछा गया था। तो ये बोनस पॉइंट अब चला गया है बादल के पास। बादल के पास बोनस नंबर पाँच। तीन बच्चे तीन प्रश्न बोनस पॉइंट, बोनस प्रश्न छोड़ेंगे, जो ज़्यादा ले सके। प्रति प्रश्न पाँच नंबर है। तो पहला प्रश्न बादल ले चुका है। दूसरा प्रश्न, इंडोप्लाज्मिक रेटु, रेटिकुलम दो प्रकार के होते हैं, ऐसा जवाब आ गया था। उसमें से एक जो है खुरदड़ा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। खुरदड़ा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या अंतःप्रद्रव्य जालिका, खुरदड़ा अंतःप्रद्रव्य जालिका, ये खुरदड़ा अंतःप्रद्रव्य जालिका। सवाल फिर से सुनो, खुरदड़ा अंतःप्रद्रव्य जालिका इंडोप्लाज्मिक पर क्या ऐसा चीज रखा रहता है जो वह खुरदड़ा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहलाता है? सवाल सुन लिए, फिर से छोटा सा सवाल कि क्या ऐसा चीज या कौन सा कोशिकांग वहां रहता है जिसके चलते उसको हम खुरदड़ा अंतःप्रद्रव्य जालिका कहते हैं, मतलब रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। क्वेश्चन ओके, हाथ यहाँ सटा के रखें, नजर बनाए रखें आप तीनों पे, तीनों पे तीस सेकंड दे रहे हैं, आप नजर बना के हाथ किनका उठेगा, वक्त दिए हैं। किस कोशिकांग के चलते खुरदड़ा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम उसका नाम पड़ा है, रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नाम पड़ा है, वह कोशिकाओं का नाम किसके चलते? रेडी? अभी नहीं, स्टार्ट बोलेंगे तब नहीं। रेडी सब के लिए तैयार है ना? रेडी है? स्टार्ट। तो दूसरे बोनस क्वेश्चन में आ, बादल के पास चला गया, क्योंकि बारीकी से हाथ उठाने की बात हो रही थी, देखना था, बारीकी से देख के यह हुआ। यह प्रश्न भी बादल के पास गया। आपके पास जवाब?
राइबोसोम।
Thank you. Ribosome उस पर है, खुरदरा ये होता है, ठीक ना। राइबोसोम उस ई आर पर जो रहता है, इसके चलते उसे खुरदरा बोलते हैं, जिस पर नहीं होता है उसको एस ई आर बोलते हैं, चिकना। चले तीसरा प्रश्न। क्या तीसरा प्रश्न आ, नहीं होना चाहिए तो फिर डिसीजन इन दोनों में नहीं हो पाएगा। अगर आप आउट हो जाते हैं, क्या तीसरा प्रश्न तीनों से रखा जाए, कोई ज़रूरी अब नहीं है, और तीसरा प्रश्न में इन दोनों में क्लियर हो जाएगा। तो आप राउंड
तीसरा प्रश्न होगा तो टॉपर भी हो सकता
नहीं, अब ये दस हो गए, दस लेके आगे बढ़ गए, अब पाँच ही नंबर न है तो पाँच नंबर जो और फिर होगा तो नहीं पाँच होगा, पाँच नंबर में यह लेगा कि यह लेगा, क्योंकि यह दस नंबर लेके निर्णय हो चुका है उसका, अब नहीं। तो दो प्रश्न बादल ही ले लिया, तो वो अब कुछ जो क्रम था वो निर्णय हो गया। अब दूसरे और तीसरे के निर्णय के लिए इन दोनों के पास एक क्वेश्चन में ही क्लियर हो जाएगा। अब देखते हैं तीसरा प्रश्न। यह प्रश्न हम बता दें, बोनस पॉइंट बोनस क्वेश्चन में से नहीं होके प्रश्न जो बना है वो अंतिम प्रश्न है, फ्रेश प्रश्न ही है, और वो उसमें पाँच ही नंबर हम देंगे बोनस पॉइंट मानते हुए। प्रश्न को सुन लें आप दोनों, चेतन और गुफरान से। बोनस पॉइंट क्रमवार में दूसरे और तीसरे के लिए यह डिसीजन, क्योंकि अंतिम सप्ताह में फाइनलिस्ट के अगस्त माह का फाइनलिस्ट विजेता कौन हुआ वो निर्णय होगा, अंक जुटते जाएंगे। आप दोनों से सवाल है, बादा सॉरी गुफरान और चेतन से। हरित लवक भोजन बनाता है, हरित लवक भोजन की प्रक्रिया में पादप में भोजन बनाने की प्रक्रिया में शामिल होता है, वह क्रिया का नाम क्या है? पादप पौधे, पौधे में जो हरित लवक भोजन बनाता है, पौधे में जो हरित लवक भोजन बनाता है, उस बनाने की क्रिया या उस क्रिया का क्या नाम है? समझ गए प्रश्न को कि दोहराएं फिर से? फ्रेश हो गया कि पौधे में भोजन बनाने की क्रिया को क्या कहते हैं। सीधी सी बात आ गया, हरित लवक जो है जो भोजन बनाने में सहयोग करता है, उस क्रिया का क्या नाम है? ओके, वो शब्द इस्तेमाल करेंगे तब हाथ उठाना है। वो शब्द वो शब्द क्या है पता है, उससे पहले रेडी ओके इस पर ध्यान नहीं देना है। तो आप लोग रेडी हैं? हाथ को यहाँ चिपका के रखें सीधा, हाँ ध्यान देंगे। तीस सेकंड देख लेते हैं। पौधे में जो भोजन बनाता है उस क्रिया का नाम क्या है? सिंपल सवाल इस तरह आ गया घूम फिर के। स्टार्ट हो गया। ये, ये रेडी हो रहे थे ना सब? चलिए सवाल इनके पास चला गया तो जवाब ये देंगे।
प्रकाश संश्लेषण।
थैंक यू. तो जवाब सही था कि हरित लवक भोजन पादप में जो भोजन बनाता है वह क्रिया का क्या नाम है? सीधी सी बात ही, प्रकाश संश्लेषण क्रिया के अंतर्गत ऐसा कार्य होता है। हमने परिभाषा करके उल्टा दिया सवाल को। आप प्रश्न का मतलब होता है उल्टा पुल्टा करके आपसे पूछ लेना। तो अब कंक्लूजन निकालते हैं और देखते हैं क्रमवार कौन कौन होते हैं। तो अब वक्त आ गया। आ, इस माह इस सप्ताह के आ, क्रम को सजाने के लिए। तो इस सप्ताह में चौथे स्थान पर हैं मोहम्मद शाहजहां, तीसरे स्थान पर चेतन गुप्ता, दूसरे स्थान पे गुप, मोहम्मद गुफरान और प्रथम स्थान पे रहा बादल कुमार। हम बता दे रहे हैं पिछला QUIZ यह QUIZ अगले सप्ताह पुनः अगले सप्ताह सभी का नंबर जोड़ के तब इस माह का फाइनलिस्ट घोषित किया जाएगा। हर सप्ताह केवल क्रम सजा दे रहे हैं। अब आ गए हम लोग कि पिछले सप्ताह में जो प्रश्न पूछा गया था उस प्रश्न का आंसर सहित पढ़ दें, है ना। अंतिम सेक्शन है, ले क्योंकि इंतजार होगा उस प्रश्न जो पूछा गया उसका जवाब नहीं दिया गया। आज जो प्रश्न जो पूछा गया फिर अगले QUIZ में इसका प्रश्न और जवाब के साथ हम आएंगे। तो तेजी से हम पढ़ देते हैं। कोशिकांग का कोई एक उदाहरण, माइटोकॉन्ड्रिया ले लें, लाइसोसोम ले लें, कोई भी बोल दें वो उसका एग्जाम्पल हो जाएगा। दूसरा है कोशिका द्रव्य व केंद्रक को सम्मिलित रूप से क्या कहते हैं? जीव द्रव्य। क्या कहते हैं? जीव द्रव्य या प्रोटोप्लाज्म। तीसरा क्वेश्चन है कोशिका भित्ति पौधे या जंतु में पाए जाते हैं, तो निश्चित रूप में पौधे में पाए जाते हैं। पादप कोशिका को निश्चित आकार कौन कोशिकांग देती है? कोशिका भित्ति एक निश्चित आकार देती है। आंसर है कोशिका भित्ति। पांचवा क्वेश्चन है पादप कोशिका में कोशिका झिल्ली की रक्षा कौन करता है? तो आंसर होगा कोशिका भित्ति।
छठा सवाल है, जीव द्रव का वह भाग जो कोशिका भित्ति एवं केंद्रक के बीच होता है क्या कहलाता है? कोशिका द्रव। आंसर होगा कोशिका द्रव, अंग्रेजी में जिसे हम साइटोप्लाज्म कहते हैं। सातवां क्वेश्चन, वायरस में कोशिका झिल्ली होती है? वायरस में कोशिका झिल्ली होती है? नहीं। आंसर होगा नहीं। आठवां सवाल होगा, वायरस सजीव है या निर्जीव? तो यह ना तो सजीव है या ना तो निर्जीव है, यह दोनों के बीच का लिंक है परिस्थिति के हिसाब से, यानी कि यह निर्जीव अवस्था में रहता है और जैसे ही किसी सजीव के संपर्क में होता है तो यह सजीव का गुण में आ जाता है, इसलिए दोनों के बीच का लिंक इसे रखा गया, ना सजीव ना निर्जीव, यह दोनों के बीच के कड़ी का है। दो कोशिकाओं का नाम बतावें तो निश्चित रूप में माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, हरित राइबोसोम, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, कुछ भी नाम ले लें। आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं? लाइसोसोम को। यह प्रश्न दौड़ दौड़ के कूद कूद के उछल रहा है प्रत्येक QUIZ में। पावर हाउस कोशिका, पावर हाउस किसे कहते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया जवाब होगा। यह भी प्रश्न ज्यादा कूद रहा है। अगला सवाल है, कोशिका का दिमाग किसे कहते हैं? तो जवाब होगा केंद्रक। हरित लवक जंतु या पौधा का? हरित लवक जो होता है वह जंतुओं में होता है या पौधा में होता है? तो आंसर होगा पौधा में। अगला सवाल, पौधों में जल का संवहन किस अंग के द्वारा होता है? तो जाइलम के द्वारा। और पौधों में भोजन का संवहन किस अंग के द्वारा होता है? फ्लोएम के द्वारा। तो ये था मेरा पिछले QUIZ नंबर तीन का सवाल और जवाब। इस चौथे QUIZ का सवाल और जवाब पांचवें QUIZ में हम पुनः उसके अंतिम सेक्शन में पढ़ते हैं। तो ये था QUIZ नंबर B.E.P. वर्ग नाइन से यह चौथा वीडियो, चौथा QUIZ था। वर्ग नवम जीव विज्ञान से प्रथम अध्याय में चल रहे हैं और संभवतः दो वीडियो और इस चैप्टर में बन जाएगा। तो धीरे धीरे चल रहे हैं, स्लो स्लो। विशेष बात ये कि पीछे दो बच्चे हैं, अभिषेक और आयुष, ये वर्ग दसम से संबंध रखते हैं। हम प्रयास करेंगे कि रविवार, इसी रविवार को आ, वर्ग दसम का भी QUIZ स्टार्ट करने का प्रयास है, रत हैं। देखते हैं आ, सफल हो पाते हैं कि नहीं। लेकिन दो बच्चे हैं तो हम चाहेंगे कि इसी दो बच्चे से स्टार्ट, अगर नहीं और तो जो ही कुछ तो शुरुआत करना हो तो दो ही बच्चे से भी स्टार्ट हम कर सकते हैं। आ, लेकिन प्रयास करेंगे कि पांच बच्चे इसमें हो जाएं। तो ये QUIZ बेहतर रहा। प्रश्नों को देखें, सुने, नोट करें और एक कॉपी में जमा करते चलें, काम देगा।
ऑब्जेक्टिव प्रश्न का उसकी समस्या आपके लिए नहीं रहेगी, वो समस्या हमारी है, हम आपको सॉल्व कर देंगे। अगर इसमें आप सम्मिलित होना चाहते हैं वर्ग नवम के छात्र का तो स्वागत है। वर्ग दसम के का भी स्वागत है, वो आएंगे और प्रयास करेंगे, देखते हैं। काम करना हमारा उद्देश्य होता है बच्चों तक पहुंचना, बच्चों को मान, बच्चों का मानसिक विकास करना। इसमें हम भी सहयोग कर रहे हैं, बच्चे भी सहयोग कर रहे हैं, अभिभावक से भी उम्मीद करते हैं इस वीडियो को, QUIZ का जो भी वीडियो है, अपने सामने उन्हें दे दें। हालांकि हम ये नहीं कहेंगे कि मोबाइल उन्हें दें, अपने सामने बिठा के मोबाइल को दें उतना देर जितना देर का ये वीडियो है, बच्चे उसे देखेंगे और नोट्स बनाते चलेंगे। फ्री ना छोड़ें, अपने बगल में रात्रि के समय कुछ देर समय दें बच्चों के लिए, बेहतर होगा। तो मिलते हैं B.E.P. QUIZ number 5 में, तब तक के लिए शुभ रात्रि, बाय, थैंक यू।